दोस्तों, मैं आपके साथ आज sectors के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। कुछ ऐसे sectors जहाँ पर I feel कि यहाँ पर हमें ज़रूर एक रिकवरी देखने को मिल सकती है और वो भी निफ्टी इंडेक्स से पहले। तो यहाँ पर ऐसे stocks को भी हम डिस्कस करेंगे स्पेसिफिकली उस sectors में जहाँ पर हमारे लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बन रहा है। तो ऐसे कौन से sectors है दोस्तों? तो ये सेक्टर है रियल्टी सेक्टर। जैसे कि रियल्टी सेक्टर में हम देख सकते हैं, अगर हम रियल्टी सेक्टर के चार्ट को देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक बॉक्स नज़र आ रहा है, एक लंबे टाइम का कंसोलिडेशन जो हुआ था, हम देख सकते हैं यहाँ पर ये है इसका कंसोलिडेशन जोन। इसका ब्रेकआउट हो चुका था दोस्तों, आप देख सकते हैं इस कैंडल में ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक रिटेस्ट किया यहाँ पर प्रॉपरली इस बॉक्स के लेवल पर, जो कि था 375 का लेवल दोस्तों। 375, 350 ये इंपॉर्टेंट लेवल्स थे इस सेक्टर के। इसके जब ये ऊपर चला गया, अच्छा मोमेंटम दिया, फिर से नीचे आया रिटेस्ट करने को, और रिटेस्ट जो पैटर्न हुआ है फॉर्मेशन यहाँ पर, वो कुछ ट्रेंड लाइन जैसा पैटर्न है। तो डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हुआ है और उसका हमें शॉर्टर टाइम फ्रेम यानी कि डेली टाइम फ्रेम पर एक ब्रेकआउट नज़र आ रहा है। तो ये एक अच्छी बात है। तो यहाँ पर मैंने डेली टाइम फ्रेम पर चार्ट को कन्वर्ट किया है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर हमें एक बढ़िया ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है इस सेक्टर में, निफ्टी रियल्टी सेक्टर। और ये जो है ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट हुआ था। मल्टी ईयर ब्रेकआउट होने के बाद फिर से रिटेस्ट करके ये ऊपर जा रहा है, मतलब कि रियल्टी सेक्टर में आने वाले कुछ महीनों में या हफ्तों में एक अच्छा रैली हमें देखने को मिल सकता है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर हम रियल्टी stocks पर स्पेसिफिकली फोकस कर सकते हैं। जो stocks मैं रडार पर रख रहा हूँ इस पर्टिकुलरली सेक्टर में, वो है डीएलएफ, सनटेक रियल्टी और ओबेरॉय रियल्टी। ये तीन stocks पर मैं फोकस कर रहा हूँ स्पेशली क्योंकि डीएलएफ तो एक मेजर कंस्टिट्यूएंट है इस सेक्टर का, और सनटेक रियल्टी इसलिए दोस्तों क्योंकि उसका अभी हम चार्ट देखेंगे तो वो भी देख लेते हैं दोस्तों सनटेक रियल्टी में क्यों हमें ट्रेड करना चाहिए या क्या अपॉर्चुनिटी उसमें बन रही है। तो सनटेक रियल्टी इस स्टॉक का मैंने चार्ट को ओपन किया है दोस्तों मंथली टाइम फ्रेम पर। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि स्टॉक एक मल्टी ईयर रेजिस्टेंस फेस कर रहा था 2019 से, और 2019 से लेकर अभी तक यानी कि थ्री इयर्स से ये स्टॉक इसी रेजिस्टेंस के नीचे कंसोलिडेट कर रहा था। अभी ये फिर से इसी रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है। अगर ये इस टाइम सक्सेसफुल हो जाता है दोस्तों इस लेवल के ऊपर, अगर ये सस्टेन करता है जो कि है 540 और 550 का लेवल, ये काफ़ी क्रुशियल लेवल है दोस्तों। 530 का लेवल भी क्रुशियल है और ऊपर जो ये वीक गई है ना, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। तो यहाँ तक स्टॉक तो जा सकता है अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो फर्स्ट टाइम, तो ये शॉर्ट टारगेट भी हम मान सकते हैं दोस्तों 600 के पास। तो इसलिए मैंने सनटेक रियल्टी को सिलेक्ट किया है क्योंकि यहाँ पर जो चार्ट स्ट्रक्चर है वो पॉजिटिव नज़र आ रहा है और स्टॉक में इनफ पोटेंशियल है कि वो ऊपर जा सकता है दोस्तों। I hope कि आपको सनटेक रियल्टी स्टॉक का चार्ट एनालिसिस समझ में आया होगा। अगर हम डीएलएफ स्टॉक की बात करें तो यहाँ पर सेम चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है जो कि सेक्टर में हुआ है। अगर मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि जो सेक्टर में डिसेंडिंग ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हुआ था वही डीएलएफ में भी हो रहा है और यहाँ पर एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है दोस्तों इसके ब्रेकआउट के बाद। और सेक्टर में तो ब्रेकआउट हो चुका है पर डीएलएफ में अभी फ़िलहाल नहीं हुआ है, तो यहाँ पर हो सकता है कि डीएलएफ ब्रेकआउट कर दें, फिर रिटेस्ट कर दें इसी लेवल पर और फिर यहाँ से हमें एक अच्छा खासा अप ट्रेंड देखने को मिले। तो ये हम कैप्चर कर सकते हैं दोस्तों। तो इन stocks में हम पोजिशनल ट्रेडिंग या शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के नज़रिए से पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। Minimum three to four months लेकर हम इनमें पोजीशन क्रिएट करके एक अच्छा रिटर्न जनरेट कर सकते हैं दोस्तों। और एक बात मुझे आपको बतानी है दोस्तों, जो रियल्टी सेक्टर है ये तो बुलिश है ही, उसके साथ जब रियल्टी सेक्टर बुलिश होता है तब किन किन sectors पर इम्पैक्ट आता है। लाइक जब रियल्टी सेक्टर है तब हमें सीमेंट सेक्टर में भी तेज़ी देखने को मिलती है। ऑब्वियसली रियल्टी सेक्टर एक हेवी इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस है, तो यहाँ पर जो भी इनपुट्स यूज़ हो रहे हैं लाइक रॉ मटेरियल, सीमेंट्स वगैरह और स्टील, तो ये जो सेक्टर है स्टील सेक्टर, सीमेंट सेक्टर, यहाँ पर भी हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है दोस्तों। तो इस तरीके से हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं Sector Rotation को। तो रियल्टी सेक्टर में तो तेज़ी है ही, हम सीमेंट सेक्टर stocks को देखेंगे, इंफ्रा सेक्टर stocks को भी देखेंगे, जैसे कि एल एंड टी हो गया, Larsen and Toubro, cement sector में अंबुजा सीमेंट्स है, और उसके बाद ऑटो सेक्टर में भी हमें थोड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है दोस्तों, लाइक आइशर मोटर्स में एक मल्टी ब्रेकआउट हुआ है। और उसके बाद स्टील सेक्टर में दोस्तों, जहाँ पर वेदांता पर मैं स्पेशली ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ दोस्तों, वेदांता एक परफेक्ट पॉइंट पर मुझे नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर हमें स्टील सेक्टर में भी एक तेज़ी नज़र आ सकती है। तो यही बात मुझे आपसे डिस्कस करनी थी दोस्तों सेक्टर के बारे में कि किन sectors में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या ट्रेडिंग के अपॉर्चुनिटीज़ हमारे लिए बन रहे हैं। तो ये थी आज के सेक्टर एनालिसिस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।